नमस्कार, Tpv News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रुपल शर्मा। आइए रुक करते हैं खबरों की ओर।
मौजमाबाद में सिंचाई फसल रबी वर्ष 2021 छापरवाड़ा बांध की जल वितरण समिति की बैठक 26 नवंबर को आयोजित होगी। सिंचाई विभाग के सहायक अभियंता अनिल थालौर ने बताया कि जिला कलेक्टर Jaipur की अध्यक्षता में सुबह 11 बजे दूदू उपखंड कार्यालय पर बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें बांध से नहरों में पानी छोड़ने को लेकर विचार विमर्श किया जाएगा। रियाबड़ी की ग्राम पंचायत बग्गड़ में प्रशासन गांव के संग अभियान के तहत शिविर का आयोजन किया गया। अभियान के दौरान विभिन्न विभागों से संबंधित परिवादों का मौके पर ही निस्तारण किया गया। शिविर में मौके पर 209 पट्टों का वितरण किया गया, 102 नवीन जॉब कार्ड बनाए गए, एक नामांतरण भरे गए, खातों में शुद्धि के दो प्रकरण निपटाए गए। आपसी सहमति से 18 खाता विभाजन के प्रकरण का निस्तारण भी किया गया। शिविर में कई समस्याओं का निपटारा किया गया। चूरू के राजलदेसर कस्बे में युवा भारती स्टेडियम में पैंसठवीं राज्य स्तरीय एथलेटिक्स प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। छात्रा वर्ग 17 और 19 वर्ष के खेल के दौरान आयोजनकर्ता श्री यूनियन क्लब राजकीय बालिका माध्यमिक विद्यालय की सेवा कार्य में लगी सभी छात्राओं को राजलदेसर के भामाशाह सुरेंद्र कुमार दाधीच द्वारा ट्रैक सूट प्रदान किए गए। इस तरह कस्बे के भामाशाह ने प्रतियोगिता के दौरान अपने अपने तरीके से आयोजकों की सहायता हेतु आगे आ रहे हैं। बेटियों के लिए सभी भामाशाह दिल खोलकर सहयोग राशि दे रहे हैं। प्रशासन गांव के संग अभियान के तहत शिविर खरायता पंचायत में आयोजित किया गया। पाटन विधानसभा पूर्व विधायक, पूर्व जिला अध्यक्ष सीएल प्रेमी, जिला परिषद सदस्य किशन चंद वर्मा, पूर्व डायरेक्टर रामबाबू गोस्वामी और पार्षद पति सुरेश कुमार मीणा ने शिविर पर पट्टा वितरण किया। इस दौरान गांव के लोगों की समस्याओं को सुना गया। शिविर में नहर की समस्याओं का समाधान करने का आश्वासन दिया गया। उदयपुर जिले के बाठेड़ा खुर्द में तुलसी विवाह समारोह का आयोजन बड़े ही धूमधाम से किया जा रहा है। इस उपलक्ष्य में मेनारिया समाज द्वारा पूरे गांव में विधि विधान के साथ ठाकुर जी की बिंदोरी निकाली गई। बिंदोरी के दौरान ठाकुर जी को शाही लवाज में और राजसी ठाट बाट के साथ रजत रथ में सवार करवाते हुए नगर भ्रमण करवाया गया। बिंदोरी ठाकुर जी के मंदिर से शुरू होकर प्रमुख मार्गों और चौराहे से होते हुए पुनः मंदिर परिसर में पहुंची। बिंदौरी के दौरान गांव में जगह जगह पर समाज के वरिष्ठ लोगों और ग्रामीणों द्वारा पुष्प वर्षा कर ठाकुर जी का भव्य स्वागत किया गया। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Tpv News.